हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। नेशनल फिल्म अवार्ड की घोषणा कर दी जा चुकी है, यानी कि सबसे बेहतरीन फिल्में, एक्टर एक्ट्रेसेस, साथ में सपोर्टिंग आर्टिस्ट, सभी की जो है लिस्ट आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। आप लोगों से उम्मीद है कि आप लोगों ने इसकी तैयारी पहले से कर रखी होगी। आप सिर्फ अपने स्कोर को माप सकते हो, देख सकते हो कि आपने कितनी अच्छी से तैयारी करी है। तो मैं आपको पूरे क्वेश्चन को पढ़ाऊंगा और जितने क्वेश्चन मैं आपको पढ़ाऊंगा ना, आपको बस बताना है कि जैसे सपोज कर लो कि मैंने 50 क्वेश्चन पढ़ाए, अगर आपका स्कोर 48 है तो ऐसे आप जो है नीचे कमेंट करके लिख दीजिएगा कितना में कितना आप जो है ला पा रहे हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, पहली बार चैनल पे आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, घंटे वाला बटन दबा देना है। चलिए शुरुआत करते हैं वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। आपको बता रहा है कि सबसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जो है पहला, यहाँ पे I repeat देखिए पहला पूछा गया है, पहला जो फिल्म पुरस्कार दिया गया था उस व्यक्ति का नाम है उत्तम कुमार, यानी कि डी इसका सही जवाब होगा। अब बोलोगे उत्तम कुमार कौन थे, ये तो कभी सुना नहीं है। तो देखिए इनको 1967 से लेकर 68 के लिए अच्छे पुरस्कार ये मिले हुए हैं। यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो या यहाँ से आप देख पाओगे, ये है उत्तम कुमार। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 जो है ये कौन सा फिल्म पुरस्कार है, इससे पहले कितने पुरस्कार हो चुके हैं तो मैं आपको बता दूं 68 पहले हो चुके हैं और ये जो है हम लोगों का 69th वाला जो है राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार है। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। देखिए जिस तरह से भी ऊपर नीचे टफ इजी जिस तरह के भी क्वेश्चन बन पड़ेंगे वो मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस कर दूंगा। ये पढ़ लोगे तो आपका जो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की जो प्रॉब्लम है वो आपको खत्म हो जाएगी। यहाँ से आप देख पाओगे 69 फिल्म अवार्ड जो है ये विनर्स की लिस्ट आपको यहाँ से दिखेगी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, किस फिल्म को उन्नीस सौ चौवन में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का जो है खिताब दिया गया था? तो देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए ये मैं बता रहा हूँ। ये सामजी आई को जो है इस फिल्म के लिए जो है अवार्ड मिला था। इस फिल्म का ही नाम सामजी आई है। मैं फोटो आपको दिखा देता हूं ताकि आप चीज़ों को समझ पाओ, अच्छे से देख पाओ। उन्नीस सौ चौवन की बात की जा रही है, पहली बार की बात हो रही है। यहाँ से देख सकते हो आप सामजी आई, और इसको जो है राष्ट्रपति पुरस्कार मिला हुआ है। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और 99% बच्चे इसमें फेल करेंगे। आप लोग पहले इसका आंसर लिख देना नीचे कमेंट सेक्शन में, उसके बाद आप देखना कि इसका रिजल्ट क्या होता है। देखिए सबसे पहले इस पुरस्कार को प्रेसिडेंट भी दे सकते हैं, वाइस प्रेसिडेंट भी दे सकते हैं, तो दोनों इसका सही जवाब होगा। बहुत सारे लोगों का गलत हो चुका है। अब मैं आपको एक ट्विस्ट बताऊं, इसमें क्या है, एक और व्यक्ति है जो इसमें शामिल नहीं है, वो भी जो है राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दे सकता है। उसका नाम है सूचना प्रसारण मंत्रालय के जो मंत्री होंगे वो भी जो है इस पुरस्कार को दे सकते हैं। अभी वर्तमान में हमारे देश के जो है सूचना प्रसारण मंत्री कौन है, ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर कौन है, नीचे कमेंट करके आप लोग बताइएगा। मैं देखना चाहता हूं आप लोग कितने एक्टिव और अवेयर हो। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे।
भारत में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की शुरुआत कब की गई थी? टाइम बताना है आपको। उन्नीस सौ इक्यावन में जो है इसकी फिल्म की जो है शुरुआत की गई थी, 1951 में। यह स्टार्टिंग वाला मैं बता रहा हूं। अब मैं अगर मैं बात करूं पुरस्कारों का जो वितरण है वो उन्नीस सौ चौवन से इसकी शुरुआत की गई थी। तो देखिए ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा। एक और बात को आपको खास ख्याल रखना है, पहले इसका नाम नेशनल फिल्म अवार्ड नहीं था, इसका नाम क्या था? राजकीय फिल्म पुरस्कार। इसका नाम क्या था मैं आपको लिख देता हूं ताकि आप जो है अच्छे से इन चीजों को समझ पाओ। इसका नाम क्या था? राजकीय फिल्म पुरस्कार। आप जो है नोट डाउन कर लीजिएगा, एग्जाम में जो है इसके क्वेश्चन तो बनेंगे ही बनेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने अब आने वाला है, देखिए क्या है। 2023 में उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट जो बेस्ट फीचर फिल्म है उसका पुरस्कार किसे मिला हुआ है? तो देखिए इसका सीधा सीधा जवाब हो जाएगा रॉकेटरी। रॉकेटरी फिल्म जो आई हुई थी वो आपको एक साइंटिस्ट के ऊपर एक मूवी बनाई गई थी, आर माधवन उसमें जो है डायरेक्टर थे और बहुत ही प्यारी फिल्म है, ये आपको खोज कर जो है देखनी चाहिए। आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर, यहाँ से आप जो है रॉकेटरी वाली जो है ये देख सकते हो। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है? ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया है। तो देखिए इस बार जो है राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो अवार्ड है अल्लू अर्जुन को मिला है। किसे मिला है? अल्लू अर्जुन। और पुष्पा के लिए इनको ये अवार्ड मिला है। पुष्पा मूवी का नाम है, याद रखिएगा। पुष्पा मूवी में इन्होंने एक्ट किया था एज अ लीड एक्टर और ये पुरस्कार अल्लू अर्जुन को मिला हुआ है। और याद रखिएगा ये तेलुगु में, तेलुगु इंडस्ट्री में पहले ऐसे व्यक्ति हैं जिनको जो है नेशनल फिल्म अवार्ड मिला है। यहाँ से आप इनको जो है फेमस पोज को देख सकते हो, मैं झुकेगा नहीं। और बाद में आप तो जानते हो ये क्या है, नीचे कमेंट करके फिल कीजिएगा इसका क्या जवाब है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, किस अभिनेता का पहला राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिया गया था? किस व्यक्ति को पहली बार राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिया गया था? अभिनेत्री को। तो देखिए ये जो है खुद में बहुत बड़ी पर्सनालिटी थी नरगिस दत्त, और ये संजय दत्त की माँ भी है, जो आज के बच्चे जो है समझ सकते हैं, देख सकते हैं, जान सकते हैं। नरगिस दत्त इसका सही जवाब होगा, संजय दत्त की माँ और सुनील दत्त की वाइफ थी। आपको जानकर हैरानी होगी कि नरगिस ने ना एक मूवी में सुनील दत्त की माँ का रोल किया था। उस मूवी का नाम जानते हो क्या है? मदर इंडिया। ये मूवी आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी, प्लीज उसे जरूर देखें, कमाल की मूवी है ये मदर इंडिया। और ऑस्कर भी ये जीतने वाली थी लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये जीत नहीं पाई। नरगिस दत्त की आपको फोटो यहां से दिख रही होगी। आगे बढ़ेंगे, किसे हाल में ही उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट हिंदी फीचर फिल्म का जो है अवार्ड मिला हुआ है, सबसे बेस्ट जो है अवार्ड मिला हुआ है, तो इसका नाम क्या है? सरदार उधम सिंह। डी इसका सही जवाब हो जाएगा। सुदा-, सरदार उधम सिंह में जो है जो विकी कौशल हैं उन्होंने एक्ट किया था। यहाँ से आप इसकी फोटो भी देख सकते हो। अमेजॉन प्राइम पे जो है ये प्रीमियर हो रही है मूवी, वहां से भी जाकर आप देख सकते हो। कमाल की एक्टिंग इन्होंने करी है यहाँ पे। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। किस अभिनेत्री को उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में बेस्ट एक्ट्रेसेस का यानी कि अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया है? तो देखिए इसका जवाब क्या हो जाएगा। आलिया भट्ट को गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए जो है अवार्ड मिला हुआ है और कृति सेनन को मीमी के लिए, याद रखिएगा मीमी, मीमी जो है मूवी है उसके लिए इनको अवार्ड मिला हुआ है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? बी एंड सी दोनों आपका जो है सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। यहाँ से आप जो है गंगा बाई काठा काठियावाड़ी जो कि जिन्होंने किसने डायरेक्ट किया इसे, संजय लीला भंसाली ने, और मीमी मूवी आप यहाँ से देख सकते हो। ये जो सेरोगसी है यानी कि किसी के कोख में किसी और के बच्चे को पालना, पालने को ही सेरोगसी बोलते हैं। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ बाल पुरस्कार का पुरस्कार जो है किसे दिया गया है? तो देखिए बेस्ट चाइल्ड फिल्म का जो है नाम है वो आपको बताना है। तो गांधी एंड कंपनी ये एक मूवी है, इसके लिए जो है इनको अवार्ड मिला हुआ है। किसको? गांधी एंड कंपनी। यहां से आप इसकी फोटो भी देख सकते हो। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर का अवार्ड किसे मिला हुआ है? डायरेक्टर की बात की जा रही है तो Nikhil Mahajan is the right answer. Nikhil Mahajan वो पहले व्यक्ति थे जिनको डायरेक्टर जो है यहाँ पे डायरेक्टर का अवार्ड मिला हुआ है, नेशनल अवार्ड मिला हुआ है। सही जवाब क्या हो जाएगा? डी नंबर। यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो, मराठी डायरेक्टर ये है। Which film won the award for the best popular film providing the wholesome entertainment, यानी कि सबसे ज्यादा जो पॉपुलर फीचर फिल्म है जिसने बहुत इंटरटेनिंग जो है दिया है रिजल्ट, इसका सही जवाब हो जाएगा। यहां से आप देख पाओगे आर आर, ट्रिपल आर इसका सही जवाब हो जाएगा। आर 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 इसका सही जवाब है। आप लोगों ने इस मूवी को जरूर देखा होगा, ठीक है। रिवीजन कर लीजिएगा, कुछ क्वेश्चन मैंने रिपीट भी रखे हुए हैं ताकि आपका जो है एक बार रिवीजन भी हो जाए। Which film won the award for the best feature film on national integration, यानी कि देश की राष्ट्रीय एकता को बढ़ाने के लिए सबसे अच्छा काम किस मूवी ने किया है, तो इसका नाम हो जाएगा, यहां से आप देख पाओगे इसका जो आंसर हो जाएगा द कश्मीर फाइल, ठीक है, द कश्मीर फाइल इसका सही जवाब हो जाएगा, कश्मीर फाइल। और ये डायरेक्ट किसने करी थी आप लोगों को पता ही होगा, विवेक अंजन रंजन अग्निहोत्री ने इसको डायरेक्ट किया था। और इस मूवी के लिए देखिए एक और अभी जो है करंट अफेयर्स में आएगा, इसका इसके बारे में बात करेंगे हम लोग। ये जो पल्लवी हैं, पल्लवी जोशी, इनको जो है बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का भी अवार्ड मिला हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। Who won the award for the best supporting actor? Supporting actor के लिए सबसे अवार्ड किसे मिला है? तो देखिए पंकज त्रिपाठी को मीमी मूवी के लिए, मीमी मूवी के लिए जो है इनको बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड मिला है। अब एक्ट्रेसेस के बारे में बात करेंगे, यहाँ से जो है आप इनकी फोटो भी देख सकते हो।
और यहाँ से देखिए, यहाँ से आपको देखिए, ये जो सूचना प्रसारण मंत्री का सवाल पूछा था ना, यहाँ से आप इनकी फोटो देख सकते हो। ये प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू और यहाँ से पंकज त्रिपाठी की फोटो आप देख पाओगे। आगे बढ़ते हैं, सपोर्टिंग एक्ट्रेसेस, इसी की बात कर रहा था, सहयोगी सहायक अभिनेत्री, ठीक है, ये पल्लवी जोशी हैं जिन्होंने द कश्मीर फाइल में जो है काम किया था और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि आपके सामने। यहाँ से पल्लवी जोशी का वो सीन जहाँ पे वो जेएनयू जैसे कैंपस में ही भाषण दे रही होती है, लेफ्ट विंग से ये जुड़ी होती है। ये फिल्म की बात कर रहा हूं मैं। Who won the award for the best child artist, सबसे अच्छा बाल अभिनेता कौन था, ये आपको बताना है। तो देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर भाविन राबरी, ये जो है ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। किस मूवी के लिए? द छेलो शो, यानी कि द लास्ट शो, ये जो है एक गुजराती मूवी है और इसे ऑस्कर में भी जो है आपको देखने को जो है नॉमिनेशन मिला हुआ था। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इंग्लिश में इसे लास्ट शो बोलते हैं और छेलो शो गुजराती में से। यहाँ से आप इसकी एक्टर की जो है मूवी भी देख सकते, आई मीन जो पिक्चर है वो भी देख सकते हो। Which film won the award for the best debuted film for the director, किस फिल्म के लिए जो है डायरेक्टोरियल डेब्यू का अवार्ड मिला है? तो इसका नाम है गोदावरी। मैंने आप लोगों को वो महाजन का नाम बताया था, निखिल महाजन, उनको ये अवार्ड मिला हुआ है इस मूवी के लिए। यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो, आई मीन मूवी की पोस्टर की फोटो है। Who won, which film won the best award for the best film on environmental conservation, यानी कि पर्यावरण को बचाने के लिए कौन सी फिल्म ने सबसे अच्छा काम किया है? तो देखिए इसका जवाब क्या होगा, इसका जवाब हो जाएगा, देखिए मैं थोड़ा सा जो है आप लोगों से माफी चाहता हूं, इसे बोलने में मुझे थोड़ी सी दिक्कत आएगी, इसके लिए मुझे माफ कर देना आप। इसका सही जवाब जो हो जाएगा दोस्तों, आप यहां से देख पाओगे, इसका सही जवाब जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आवास्यभ्यम। ठीक है, ये मलयाली मूवी है, इसके बारे में आपको याद रख लेना चाहिए। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। यहां से आप इसकी फोटो भी देख सकते हो। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, which film won the award for the best film on social issue, सामाजिक विषय पर जो है सबसे अच्छे से बात करने वाली मूवी का नाम आपको बताना है। तो देखिए इसका अनुनाद, अनुराग दार, यहाँ से आप जो इसकी फोटो भी देख सकते हैं, अनुराग की फोटो डायरेक्टर रीमा बोरा के द्वारा जो है इसे डायरेक्ट भी किया गया है। आप इसकी जो है पोस्टर भी यहाँ से देख पाओगे। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। Which film won the award for the best special effect, special effect के लिए किस मूवी को अवार्ड मिला हुआ है? तो आर आर आर, और इनके जो बेस्ट इफेक्ट डालने वाले का नाम है श्रीनिवास मोहन, याद रख लीजिएगा इनको ये अवार्ड मिला हुआ है। आर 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 की फोटो भी आप यहाँ से देख पाओगे। बेस्ट डायलॉग का अवार्ड किसे मिला हुआ है? तो बेस्ट डायलॉग का अवार्ड जो है ये गंगूबाई काठियावाड़ी को मिला हुआ है। ऑप्शन सी इसका क्या होगा, सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ से आप गंगूबाई काठियावाड़ी की भी मूवी देख सकते हो, आई मीन जो पोस्टर है वो देख सकते हो। बेस्ट लिरिक्स का अवार्ड किसे मिला हुआ है? तो देखिए कोंडा पोलम ये जो है मूवी का नाम है, इस मूवी के लिए जो है बेस्ट एक्टर आई मीन जो लिरिसिस्ट है उनको अवार्ड मिला है, उनका नाम है चंद्रा बोस। जो म्यूजिक कंपोजर है उनका नाम है चंद्रा बोस। ये कंपोज इन्होंने बेस्ट लिरिसिस्ट एक्चुअली लिरिसिस्ट का नाम ये है। और धमधम, ये जो गाना का नाम था वो है धमधम, याद रख लेना है आपको, Dhum Dhum is the right answer. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे, यहाँ से आप इसकी फोटो भी देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, बेस्ट हिंदी फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा सरदार उधम सिंह। बहुत ही कमाल की मूवी है, विक्की कौशल के द्वारा इसमें जो है एक्टिंग की गई है, यहाँ से आप इसकी फोटो भी देख सकते हो। कन्नड़ा मूवी का नाम आपको बताना जिसके लिए इसे जो है सबसे बेस्ट कन्नड़ा मूवी का अवार्ड जो है दिया गया है। तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा ट्रिपल सेवन चार्ली। मैंने ये मूवी देख ली है, कमाल की मूवी है। अगर आप एक पेट लवर हो, डॉग लवर हो, you should definitely watch. कमाल की मूवी है ये। आपको जो है एक डॉग को इतने शिद्दत से कोई कैसे प्यार कर सकता है, इस मूवी को आप देखकर जो है बहुत मजा आने वाला है ये मूवी में। आगे देखिए, बेस्ट मलयालम फिल्म का अवार्ड किसे मिला हुआ है? तो देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बेस्ट मलयालम मूवी का अवार्ड होम को मिला हुआ है। यहाँ से आप इसकी फोटो भी देखोगे, वेट मैं आपको फोटो भी दिखा देता हूँ, यहाँ से देख लो फोटो, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। गुजराती मूवी, सबसे अच्छी गुजराती मूवी छेलो शो, मैंने आप लोगों को बताया था, कमाल की मूवी है द लास्ट शो, प्लीज आप इसे जो है कहीं से भी देख डालिए, पहली फुर्सत में देखने वाली मूवी है ये। बेस्ट तमिल मूवी का नाम आपको बताना है, तो ये मैं आप लोगों के लिए छोड़े जाऊंगा, मुझे भी पता चले कि कितने लोगों ने वीडियो आखिरी में देखी है। 28 का जो आखिरी क्वेश्चन है वो आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। इस तरह के अगर जी ट्वेंटी के ऊपर भी आपको वीडियो चाहिए तो नीचे जी ट्वेंटी कमेंट कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को लाइक करना है और कमेंट जो क्वेश्चन पूछा है वो कर देना है आपको। Thank you so much.